तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को टेंथ क्लास के अ हिंदी का चैप्टर नंबर सेवन पढ़ाने जा रही हूँ, जिसका नाम है ठेस। देखिए, ठेस का मतलब आप लोग जानते हैं, ठेस का मतलब होता है तकलीफ़ लगना। आपको किसी दूसरे की बातों से या फिर कोई दूसरा इंसान कुछ ऐसी एक्टिविटी कर रहा है, कुछ ऐसी गतिविधि कर रहा है जिससे आप लोगों को तकलीफ़ हो रही है, ठीक है, और आप उससे नाराज़ हो जा रहे हैं, तो उसका मतलब आप लोग आपको ठेस लग गया है। आप लोग सुने भी होंगे, बहुत सारे लोग बोलते हैं कि मुझे उसकी बातों बातों से ठेस लग गया, उसको ऐसे नहीं कहना चाहिए, ऐसे नहीं बोलना चाहिए, मुझे बहुत ज़्यादा ठेस लगा। और आप लोग गांव देहात में सुने भी होंगे, अगर कोई इंसान ठोकर से टकरा जाता है, किसी पत्थर से टकरा कर गिरने गिरने हो जाता है, या फिर किसी भी चीज़ से टकरा जाता है वो और उसको चोट लग जाती है या फिर वो गिर जाता है, तो टकराने या फिर ठोकर लगने को गांव देहात में बोलते हैं ठेस लगना। कि मैं वहाँ पर गया था ना तो ठेस लग गया तो मुझे यहाँ पर चोट लग गई, ठीक है, ठेस लगने की वजह से यहाँ पर चोट लग गई। मैं वहाँ पर गया तो ठेस लग गया तो मैं गिर ही गया, या फिर मैं वहाँ पर गई ना तो उस पत्थर से या फिर उस चीज़ से ठेस लग गया जिसकी वजह से मैं वहाँ पर गिर पड़ी, ठीक है। तो गांव देहात में ठेस लगना का मतलब होता है ठोकर लगना, टकरा जाना। बट यहाँ पर जो इस चैप्टर में बात की गई है, ठेस का मतलब होता है तकलीफ़ लगना। आपके आपको किसी के बातों से या फिर कि, कोई इंसान, दूसरा इंसान कोई ऐसी एक्टिविटी किया जिसकी वजह से आपको ठेस लग गया, आप नाराज़ हो गए। तो यहाँ पर इसी तरह का कुछ इंटरेस्टिंग सा कहानी इस चैप्टर में आप लोगों को देखने को मिलेगा। बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग ये कहानी है और इसका एंड वाकई में किया गया है। इस कहानी का जो एंड किया गया है ना, फिल्मी स्टाइल में किया गया है, ज़बरदस्त तरीके से। वही ठेस वाली भावना, ठेस लगने वाली भावना जो है इस चैप्टर में बताई गई है। कोई इंसान रहता है, उसको किसी बात का ठेस लग जाता है, दुख लग जाता है और वो नाराज़ हो जाता है। बहुत ही इंटरेस्टिंग कहानी है, ठीक है। वैसे हम लोग इस चैप्टर को समझेंगे, इस पूरे कहानी को समझेंगे, लेकिन उससे पहले आप लोगों को इतना मालूम रहना चाहिए कि जो ठेस नाम का चैप्टर है ये एक कहानी है और इस कहानी, इस ठेस नाम के चैप्टर के लेखक जो है वो फणीश्वरनाथरेणु हैं, ठीक है। मतलब थोड़ा टफ नाम है फणीश्वर नाथ रेणु, लेकिन याद रखिएगा, ठीक है। ठेस नाम के चैप्टर के राइटर, लेखक कौन है? फणीश्वर नाथ रेणु, और यही इस कहानी को बताए हैं। और इनफैक्ट फणीश्वर नाथ रेणु भी इस कहानी में शामिल है। मतलब फणीश्वर नाथ रेणु जो है ना, इस कहानी को ऐसे लिखे हैं जैसे कि लग रहा है कि ये रियल का कहानी है, जो कि फणीश्वर नाथ रेणु खुद इस कहानी में शामिल है, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोग को शुरू से कहानी बताना स्टार्ट करती हूँ, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, मात्र एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, और सब्सक्राइब कर लेने के बाद आप लोगों को एक घंटी यानी कि बेल आइकन दिखाई देगा, उसको दबा लीजिएगा। उसको दबाएंगे ना तो ऑल का ऑप्शन आएगा, तो ऑल पर आप लोगों को क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा, ठीक है। और जो लोग मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब किए हैं और जो अभी अभी सब्सक्राइब किए हैं वो वीडियो को लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दे, क्योंकि जब मैं आप लोगों को ये कहानी बताना शुरू करूंगी ना तो आप इस कहानी की दुनिया में ही खो जाएंगे, फिर आप लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना भूल ही जाएंगे। तो इसीलिए मैं आप लोगों को बोल रही हूँ पहले से ही क्या कर लीजिए, लाइक कर लीजिए और शेयर कर लीजिए, ठीक है।
तो चलिए इस कहानी की शुरुआत करते हैं। देखिए इस ठेस नाम की कहानी में ना जो मेन कैरेक्टर है, मेन किरदार बोला जाता है, किरदार को हिंदी में पात्र बोला जाता है, ठीक है। तो इस कहानी में जो मेन कैरेक्टर है जिस पर ये कहानी बनाया गया है वो है सिरचन। सिरचन नाम का आदमी रहता है। ये जो सिरचन नाम का आदमी रहता है ना, इसको गांव के जितने भी किसान हैं, किसान में इसको गिनती ही नहीं करते थे। खेती बाड़ी के समय सिरचन को कोई मजदूरी के लिए बुलाने भी नहीं जाता था। मतलब जितने भी गांव के लोग हैं वो सिरचन को बेकार ही नहीं बल्कि बेगार समझते थे लोग, ठीक है। गांव के जितने भी लोग हैं वो बोलते थे कि सिरचन से काम करवाना ही बेकार है, अगर वो फ्री में भी काम करता है तो फ्री में भी काम मत करवाओ, सिरचन से फ्री में भी काम करवाना बेकार है। जब दूसरे किसान जो है खेत में जाकर एक तिहाई काम कर चुके होते, तब जो है सिरचन हाथ में खुरपी लिए हुए हिलता डुलता दबे पाँव आता दिखाई देता। मतलब इतना, मतलब लोग जो है गांव के लोग सिरचन को बेगार बना दिए थे, ठीक है। और सिरचन का कोई भी नहीं था, ये बेचारा अकेला था, ना इसकी वाइफ थी, वाइफ थी तो मर ही गई थी, मतलब उनका इंतकाल ही हो गया था, और बेटा बहू भी मतलब वो भी इंतकाल कर गए थे। सिर्फ यही सिरचन अकेले बचे हुए थे, हिलता डुलता पतले थे से थे। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, सिरचन का भी एक समय था जब गांव के जितने भी लोग थे सिरचन को रिस्पेक्ट दिया करते थे। सबसे ज़्यादा उस गांव में रिस्पेक्ट पाने वाला, इज्जत पाने वाला सिरचन ही था। भले ही अभी लोग सिरचन को बेकार ही नहीं बल्कि बेगार समझते हों, लेकिन इसका भी एक समय था, पास्ट टाइम। अब सिरचन का पास्ट टाइम, पीछे की कहानी इस चैप्टर में बताई गई है। आप देखते नहीं कोई फिल्म दिखाता है, शुरू का पहले दिखा देता है प्रेजेंट का, ठीक है, और फिर उसके पीछे की कहानी क्या हुआ था वो बताता है। जैसे कि बाहुबली पिक्चर आया था, पहले शुरू का प्रेजेंट का दिखा दिया गया और फिर उसके पीछे मतलब उस पहले ज़माने में क्या हुआ, ठीक है, उसके पास्ट टाइम में क्या हुआ ये दिखाया गया था। बिल्कुल उसी तरह यहाँ पर जो है सिरचन को अभी ना, अभी के ज़माने में प्रेजेंट टाइम में लोग बेकार ही नहीं बल्कि बेगार समझते हैं, लेकिन सिरचन का भी एक समय था जब लोग इसके सामने झुका करते थे। लोग लोग सिरचन को पूछते नहीं बल्कि खुश भी करते थे ताकि सिरचन नाराज़ ना हो जाए। लोग जाते थे लोग और सिरचन को बोलते थे लोग कि चलिए आप एक बार मेरे घर भी दर्शन दीजिए, ठीक है। सिरचन का जो मड़ई था, मड़ई मतलब समझते हैं ना, पलान, मड़ई पलानी, जो गांव देहात के स्टूडेंट समझते होंगे, तो सिरचन के मड़ई में जो है ना वो बड़े बड़े लोगों की गाड़ियाँ लगा करती थी, ठीक है। इतना बड़ा मतलब रिस्पेक्ट पाने वाला सिरचन था। तो अब यहाँ पर अब सिरचन के पास्ट टाइम के बारे में बात कर रहे हैं, पीछे की कहानी बताई गई है। देखिए सिरचन जो था ना वो एक कारीगर था, जो कि कौन सा काम किया करता था। देखिए एक कारीगर था जो कि मोती घास और पटेर की रंगीन शीतल पाटी भी बनाता था। मोती घास या फिर पटेर की रंगीन शीतल पाटी मतलब समझते हैं, शीतल पाटी का मतलब होता है चिकनी और पतली चटाई को कहते हैं।
शीतल पाटी, ठीक है। तो मोती घास या फिर पटेर की वो रंगीन शीतल पाटी बता बनाया करता था और बांस की तिल्लियों की झिलमिली चीक भी वो बनाता बनाया करता था। चीक का मतलब होता है पर्दा, यानी कि बांस की तिल्लियों की, बांस को काट काट कर उसको जोड़ जाड़ कर झिलमिला जो है ना वो पर्दा बनाता था। उसके बाद से हलवाओं के लिए ताल के सूखे पत्तों की छतरी, टोपी, मतलब नया नया अजूबा और नमूना चीज़ बनाता था जो कि उस गांव में कोई नहीं बना सकता था, सिर्फ और सिर्फ सिरचन ही ये काम कर सकता था। ये बहुत बड़ा इस चीज़ में मास्टरमाइंड था, नमूना और अजूबा चीज़ बनाने में। देखिए पहले के ज़माने में ना लोग ऐसी चीज़ें बना दिया करते थे जो कि अभी के ज़माने में भी अगर उसको दिखाया जाए ना तो अभी के ज़माने में कोई बना ही नहीं सकता है और वो अभी भी इतना खूबसूरत और अट्रैक्टिव दिखाई देगा जो पहले के ज़माने में बना दिया करते थे। तो सिरचन जो है ना वही अजूबा और नमूना नमूना चीज़ बना दिया करता था। वो ऐसा मतलब चटाई बनाता, ऐसा पर्दा बनाता, देखने वाले देखते ही रह जाते। बांस को ही वो काट काट कर बनाता था, उसको पेंट करके बनाता था, लेकिन बहुत ही खूबसूरत। तो सिरचन को ना अलग अलग जितने भी लोग थे उस गांव के वो अपने घर बुलाते थे और सिरचन से यही सब बनवाते थे, शीतल पाटी और चीक बनवाते थे और सिरचन जाकर उनके घर मजदूरी करके वो शीतल पाटी और चीक बना कर देता था। जितने भी उस गांव के लोग थे, दूसरे गांव के भी लोग जो है सिरचन को बुलाया करते थे और सिरचन जो है वो जाकर मजदूरी करके शीतल पाटी और चीक बना कर देता था। लेकिन यहाँ पर ध्यान दीजिए, सिरचन जब वहाँ पर जाकर मजदूरी कर कर शीतल पाटी और चीक बना कर देता था ना, तो उसके बदले में वो मजदूरी नहीं लेता था, पैसे वैसे कुछ भी नहीं लेता था। बस उस वो कहता था कि मुझको बहुत ही अच्छा और ज़बरदस्त खाना चाहिए, खाने की व्यवस्था अच्छी होनी चाहिए, भोजन ठीक है, अच्छी अच्छी चीज़ें मिलनी चाहिए खाने के लिए, बस मैं दिल लगा कर काम करूँगा, ठीक है। मतलब अगर आप लोग को सिरचन को अपने घर बुलाना है ना तो खाने की व्यवस्था मजबूत रहनी चाहिए, तभी सिरचन जो है खाने को देख कर कि हाँ अच्छा अच्छा खाना है तो दिल लगाकर और मन लगाकर काम करेगा। और खाने में भी क्या क्या देखिए, क्या क्या, तली बघारी हुई तरकारी, दही की कढ़ी, मलाई वाला दूध, घी की खखोरन आदि, इतनी सारी चीज़ें जो है ना सिरचन का फेवरेट खाना था। और जितने भी अच्छे अच्छे पकवान थे, अच्छे अच्छे भोजन को तैयार करवा लीजिए, इतने सारे पकवान को बनवा लीजिए और सिरचन को बुला लीजिए, बस वो मन और दिल लगा कर काम करता, ठीक है। तो जितने भी गांव वाले लोग थे, जब उनको सिरचन को बुलाना होता, सिरचन की सिरचन से मजदूरी करवानी होती, काम लेना होता, तो बस इतने सारे पकवान बनवा लेते, जो भी सिरचन को पसंद है वो भोजन बनवा लेते और सिरचन को बुला लेते। और सिरचन वो खाने को देखकर बहुत ही मन और दिल लगाकर काम करता और फिर लास्ट में वो खाना खा लेता। और उसके बदले में जो लोग हैं उसको कुछ पुराने कपड़े भी दे देते थे, तो सिरचन ले लेता और फिर चला जाता। लेकिन जब सिरचन जहाँ पर काम करता और वहाँ की खाने की व्यवस्था अच्छी नहीं होती ना, लोग उसके घर वाले जो है जो भी काम करवाने के लिए बुलाते और जब वो लोग अच्छा खाना नहीं खिलाते खाने की व्यवस्था अच्छी नहीं रहती तो सिरचन गुस्सा भी होता था बहुत ज़्यादा और बेइज्जती भी करता था। देखिए बेइज्जती भी किया है सिरचन। एक बार की बात है कि ब्राह्मण टोली के पंचानन चौधरी के छोटे लड़के की बेइज्जती कर डाली। ब्राह्मण टोली के पंचानन चौधरी के घर गया था सिरचन काम करने के लिए, दिल और मन लगाकर काम किया था, लेकिन उसके घर वाले जो है ना, पंचानन चौधरी के घर वाले खाने की व्यवस्था अच्छी नहीं रखे थे, अच्छे तरीके से खाना नहीं खिलाए। तो अब जो है सिरचन भरे लोगों के सामने पंचानन चौधरी के छोटे लड़के की बेइज्जती कर दी। बोलने लगा कि काय बबुआ, तुम्हारी जो भाभी है वो नाखून से खाट कर तरकारी देती है। नाखून से खाट कर तरकारी देने का मतलब समझते हैं ना, ये आप लोग के बुक में लिखा है इसीलिए मैं भी बोल रही हूँ। नाखून से खाट कर तरकारी देने का मतलब होता है मतलब दिल से ना खिलाना। तरकारी मतलब समझते हैं सब्जी, और नाखून से खाट कर सब्जी तरकारी देने का मतलब होता है कम सब्जी देना। जैसे कि आप लोग अपने घर में, आप लोग के घर में मेहमान आता है, गेस्ट लोग, तो उनको आप लोग भरपेट खाना खिलाते हैं ना। तो यहाँ पर जब सिरचन गया था ना पंचानन चौधरी के घर, तो उनके जो छोटे लड़के की भाभी थी वो पेट भर नहीं खिलाई थी, कम ही खिलाई थी। तो वही बोल रहे हैं कि तुम्हारी जो भाभी है वो नाखून से खाट कर तरकारी दी, और वो जो इमली का रस डालकर उन्होंने कढ़ी बनाई थी, वो कढ़ी बनाना कहाँ से सीखी ज़रा हमको भी तो बताओ। देखिए जो कढ़ी बनता है ना उसमें खटाई के लिए दही डाल दिया जाता है, ठीक है, लेकिन पंचानन चौधरी की के छोटे लड़के की जो भाभी थी वो उसमें इमली का रस डाल दी थी, खटाई मतलब उसमें खटापन लाने के लिए। तो वही बोल रहे हैं कि इमली का रस डालकर वो मतलब कढ़ी बनाना कैसे सीखी ज़रा हमको भी तो बताए, ठीक है। तो इतना मतलब भरे सरेआम जो है पंचानन चौधरी के छोटे लड़के की बेइज्जती कर दी सिरचन ने। और एक बार और बेइज्जती किए थे महाजन टोले के भज्जू महाजन की बेटी सिरचन का बात सुनकर तिलमिला उठी। देखिए महाजन टोले के भज्जू महाजन की बेटी से और सिरचन से बाता बाती हो गया, ठीक है, और बाता बाती बढ़ गया तो भज्जू महाजन की जो बेटी है वो सिरचन से बोली कि तुम इतना बड़ा बात बोल दिए, मैं अभी अपनी माँ से जाकर कहता कहती हूँ। तो अब ये बात सुनकर सिरचन बोलने लगा कि बड़ी बात बिटिया, अच्छा तुम लोग बड़े लोग हो, बड़े लोगों की बड़ी बात होती है, नहीं तो दो दो पटेर की पार्टियों का काम सिर्फ खसारी के सत्तू खिलाकर कौन करवाता है भला, ठीक है। अब ये बात सुनकर जो भज्जू महाजन की बेटी उसका मुंह ही बंद हो गया, ठीक है। तो मतलब इस तरह का काम कर, मतलब सिरचन जो है अगर उनकी खाने की व्यवस्था में कमी हो जाती थी तो वो बेइज्जती भी करते थे। एक और बात थी सिरचन में कि जब ये काम कर रहा हो ना, जितने भी लोग हैं गांव के लोग सिरचन को मजदूरी करने के लिए बुलाते थे, तो सिरचन उन लोग के घर जाकर मजदूरी करता था, काम करता था। तो जब ये अपने काम में मग्न रहता ना तो इसको बीच में डिस्टर्बेंस पसंद नहीं थी, ठीक है, रुकावट। कोई भी इंसान जो है अगर सिरचन अपने काम में बिजी रहता, कोई इंसान इसको डिस्टर्ब कर दिया सिरचन को, तो गेहूं सांप की तरह ये फुफकार पड़ता था उन पर, ठीक है। तो ये सिरचन की क्वालिटी थी। और उसके अलावा दूध में मिठाई ना हो चलेगा, लेकिन बात में एक परसेंट भी झोल सिरचन को पसंद नहीं था।
ठीक है, ये एकदम सीधा और सिंपल बातें किया करता था, दिल का सच्चा था और पक्की बातें किया करता था, बातों में झोल झाल ये नहीं रखता था, जो भी इसको मन करता वो बात बोल देता। ठीक है, कुछ लोग होते हैं ना घुमा फिरा कर बात करते हैं, तो ये घुमा फिरा कर बात नहीं करता था। ठीक है, तो एक बार की बात है जो कि फणीश्वर नाथ रेणु जो कि लेखक है, इस चैप्टर के लेखक कौन है? फणीश्वर नाथ रेणु। तो लेखक की सबसे छोटी बहन जिनका नाम है मानू, उनकी विदाई हुई, उनकी विदाई थी। ठीक है, fanishwar nath renu जो कि लेखक है, उनकी सबसे छोटी बहन मानू, उनकी शादी हुई थी। और शादी होने के बाद जब वो ससुराल गई थी तो ससुराल से पहली बार वो अपने घर आई थी, मायके आई थी। तो मायके से अब विदाई होने वाला था, यानी कि fanishwar nath renu की मानू बहन जो है वो मानू की विदाई होने वाली थी। तो लड़के की मांग थी, मानू के जो ससुराल वाले थे वहाँ से लड़के की मांग थी कि तीन जोड़ी फैशनेबल चीक और पटेर की दो शीतल पाटी चाहिए, नहीं तो समझ लेना। ठीक है, पहले के ज़माने में जो है ना लड़के वाले ससुराल वाले लड़की को धमकी भी तो देते थे कि अगर तुम ये मतलब दहेज में नहीं लेकर आई तो छोड़ दूंगा। ठीक है, तो वही बात हुई थी कि fanishwar nath renu की जो सबसे छोटी बहन मानू थी ना, उसकी विदाई होने वाली थी, अपने वो ससुराल जाने वाली थी। पहली बार अब ससुराल से मायके आई थी तो पहली बार वो फिर से विदाई होकर ससुराल जाने वाली ही थी। तो लड़के वाला मांग किया था कि तीन जोड़ी फैशनेबल चीक चाहिए, यानी कि चीक का मतलब मैं आप लोग को बताई ना, चीक का मतलब होता है पर्दा, फैशनेबल पर्दा, और उसके बाद से पटेर की दो शीतल पाटी यानी कि चिकनी और चमकदार चटाई चाहिए। ठीक है, ये मांग थी। अब ये तो सिर्फ और सिर्फ सिरचन ही बना सकता था। तो fanishwar nath renu जो है वो बोले अपनी माँ से कि देखो माँ, खाने की व्यवस्था एकदम टाइट रखना, मजबूत रखना, तभी सिरचन आकर दिल और मन लगाकर काम करेगा। ठीक है, और सबसे ज़्यादा जो है ना fanishwar nath renu के घर से ही सिरचन को रिस्पेक्ट मिलता था। ठीक है, तो सिरचन को एक हफ्ता पहले ही बुला दिया गया था और वो अपने काम में आकर मग्न था। ठीक है, और जो fanishwar nath renu की माँ थी वो सिरचन को बोला करती थी, देखो बाबू अच्छा से काम करना, इस बार मैं तुम्हें मोहर छाप वाली धोती दूंगी। ठीक है, और ये लो तुमको, तुम्हारे लिए मैं घी की खखोरन भी लाई हूँ, खा लो। ठीक है, और मन लगा कर काम करो, बहुत ही अच्छे तरीके से काम करो, मैं तुमको काम करने के बाद मोहर छाप वाली धोती दूंगी। ठीक है, अब जो है ना ये सिरचन बहुत ज़्यादा खुश था, उसको लग रहा था कि हाँ मुझे इस घर से तो रिस्पेक्ट मिलता है, मैं दिल और मन लगा कर काम करूँगा। ठीक है, अब वो बहुत ही अच्छे से काम करने लगा और एकदम नया डिज़ाइन का वो शीतल पाटी और चिक बनाना शुरू कर दिया। अभी वो आधा शीतल पाटी और चिक बनाया भी नहीं था कि सभी लोग बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो गए थे। सभी लोगों को मालूम चल गया था कि हाँ कुछ नया बन रहा है, सिरचन जो है वो कुछ नया बना रहा है, अजूबा बना रहा है। ठीक है, तो ये सारी चीज़ें मतलब सिरचन काम करने लगा। अब देखिए हुआ क्या, उस घर में जो भी भाभी और चाची थी, मानू की भाभी चाची, वो जलने लगी। देखिए ननद भौजाई जो है ना वो कुछ उनके अंदर ईर्ष्या आ जाती है। वो देखी कि इस घर की जो सबसे छोटी बेटी है मानू, उसको इतना सारा चीज़ दिया जा रहा है, तो उस उनके अंदर जलन आ गया, ईर्ष्या आ गया। तो अब देखिए मानू की जो मंझली भाभी है वो पर्दे के आड़ में आकर क्या बोलती है सिरचन से। वो पर्दे के आड़ में आकर और बोलती है सिरचन से कि मुझे क्या मालूम था कि मतलब मोहर छाप वाली धोती देने से इतना अच्छा काम हो सकता है, तो मैं भी खबर भेज देती भैया के पास, ठीक है। अब ये बात सुनकर जो है ना सिरचन सिरचन के कान में ये बात पड़ जाती है, सुनाई दे देता है। अब देखिए सिरचन क्या बोला कि अरे बहुरिया, अगर कोई मोहर छाप वाली धोती के साथ रेशम का कुर्ता भी देता ना तो भी ऐसी चीज़ नहीं बनती जैसा कि मैं बना रहा हूँ। वो तो बात ये है कि मानू दीदी जो है ना वो काकी की सबसे छोटी बेटी है और उनका जो हस्बैंड है वो ऑफिसर है, इसीलिए मैं बना रहा हूँ, ठीक है। अब ये बात सुनकर जो है मंझली भाभी की मुंह ही बंद हो गई। लेकिन मानू की चाची भी वही थी। अब वो बोलने लगी कि चुप रहो, तुम किससे मुंह लग रही हो, जानती नहीं हो कि मतलब मोहर छाप वाली धोती नहीं, मुंगिया लड्डू जो है बेटी की विदाई में हर रोज़ मिलेगा, इसीलिए जो है सिरचन दिल लगाकर काम कर रहा है मुंगिया लड्डू के लिए। लेकिन फिर भी जो है सिरचन बात को बर्दाश्त किया, मतलब उसको मतलब किसी भी तरह मानू की चाची और भाभी चाहती थी कि सिरचन को गुस्सा दिलाए, लेकिन फिर भी सिरचन जो है वो बर्दाश्त कर रहा था और फिर वो अपने काम में मग्न हो गया। अब बात आई खाना खाने की। सिरचन बोला कि कुछ खाने पीने के लाइए, उस वक्त से काम कर रहा हूँ। तो अब देखिए मानू की जो भाभी है ना वो क्या की, सूप में चिवड़ा और गुड़, चिवड़ा मतलब समझते हैं ना, पोहा बोला जाता है उसको, और उसके बाद से गुड़ यानी कि मीठा, चिवड़ा और मीठा ले जाकर दे दी कि लीजिए खाइए। अब बताइए सिरचन मजदूरी के बदले में कुछ नहीं लेता है, वो सिर्फ खाने पीने की व्यवस्था उसको अच्छी होनी चाहिए, सिर्फ खाना लेता है कि मुझे खाना अच्छा चाहिए। अब उसकी जो मानू की भाभी है सिर्फ चिवड़ा और गुड़ ले जाकर दी तो सिरचन को गुस्सा आ गया। वो सोचने लगा कि उस वक्त से मैं इतना मेहनत कर रहा हूँ तो मुझे सिर्फ चिवड़ा और गुड़ मिल रहा है, ठीक है। और ये fanishwar nath रेणु यानी कि लेखक भी देख रहे थे यहाँ का नज़ारा और उनको भी अजीब लगा। तो वो मानू के माँ के पास गए और बोलने लगे कि माँ ये सिरचन को चिवड़ा और गुड़ किसने दिया, ठीक है, बताओ उस वक्त से काम कर रहा है, उस उसको सिरचन को चिवड़ा और गुड़ दिया गया है, आप जानती नहीं है उसको खाने में एक परसेंट की कमी भी, भी नहीं चाहिए। तो अब उसकी माँ बोली कि मैं तो अभी रसोई में पकवान में लगी हुई, खाना बना रही हूँ, मैं कहाँ कहाँ ध्यान दूँ, एक काम करो, मानू की भाभी से वही बोली, माँ बोली कि तुम ले जाकर सिरचन को बूंदिया दे दो। अब ये बात सुनकर बोला सिरचन कि माँ मैं माँ जी मैं बूंदिया नहीं खाता हूँ, ठीक है। तो मानू की जो भाभी है वो एक मुट्ठी ले जाकर बूंदिया जो है वो सूप में फेंकाई।
एक तरह से बुंदिया देना अलग बात होता है कि लीजिए ये खा लीजिए, लेकिन मानू की जो भाभी है ना वो एक मुट्ठी उठा कर ले जाकर बुंदिया फेंक आई कि लीजिए खा लीजिए, ठीक है। एक मतलब देने का तरीका भी तो अलग होता है ना। एक बोला जाता है कि लीजिए आप ग्रहण कीजिए, भोजन को ग्रहण कीजिए, खाइए, लेकिन ये जो मानू की भाभी है वो ले जाकर फेंक दी, बोली कि लीजिए खा लीजिए। अब ये देखकर सिरचन को और भी ज़्यादा गुस्सा हो गया। अब वो पानी पिया सिरचन और बोला कि ओ जी बहुरिया, क्या तुम्हारे मायके से पकवान आता है, मिठाई आता है, तो क्या तुम इसी तरह लोगों को बांटती हो क्या? ठीक है। अब ये बात सुनकर मानू की भाभी जो है वो रोने लगी। अब वहाँ पर सीन क्रिएट हो गया और बोले ल, बोलने लगी कि देखो ये सिरचन जो है इतना मतलब ये होकर इसको काम पर ध्यान देना चाहिए था और ये मेरा मायके की बात उठा दिया। अब वो खूब रोने लगी मानू की भाभी, सीन क्रिएट कर दी। फिर जो है ना fanishwar nath रेणु जो है वो अपनी माँ के पास गए, बात बताए तो माँ निकल कर आई। तो वो जो सबसे मानू की मंझली भाभी थी वो मतलब मानू की माँ की बहुत ज़्यादा दुलारी थी, तो वो जो मानू की माँ है वो खुद सिरचन को डांटने लगी कि सिरचन तुम काम पर काम करने आए थे तो तुमको काम पर ध्यान देना चाहिए, बहू से क्या ज़रूरी था बक, आ, मतलब बातचीत करने की, देखो बात बिगड़ गया ना। तो अब ये सिरचन को बहुत ज़्यादा दुख लगा, लेकिन फिर भी सिरचन यहाँ तक भी बर, यहाँ तक बर्दाश्त किया और फिर वो काम करना शुरू कर दिया। बीच में जो है मानू वो पान पान का वो जो बीड़ा होता है वो बांट रही थी लोगों को, तो एक पान का जो बीड़ा है मानू ले जाकर सिरचन को धीरे से चुपके से दे दी। इधर उधर देख रही थी कि कोई देख नहीं ना रहा है, और धीरे से मानू जो है सिरचन को ले जाकर दे दी और बोली कि शादी का घर है, ठीक है, पांच तरह के लोग पांच तरह की बातें करेंगे, आप ध्यान ना दीजिए उस उस पर, आप सिर्फ अपने काम पर ध्यान दीजिए, ठीक है। तो सिरचन जो है वो मुस्कुराया और पान मुंह में रख लिया और खाना शुरू कर दिया और फिर काम करना शुरू कर दिया। अब देखो जब मानू की चाची देखी कि सिरचन जो है वो पान खा रहा है, ठीक है, तो वो देखकर गुस्सा हो गई कि देखो इसको पान किसने दे दिया। जब सिरचन पान खा रहा था और मानू की चाची देख ली पान खाते हुए, तो सिरचन चाची से बोला कि अरे चाची अपने डिबिया में से जरा गमकौआ जर्दा तो खिलाना, बहुत दिन हो गया है खाए हुए। अब जो है मानू की चाची पहले से ही सिरचन पर भड़की हुई थी, पहले से ही सिरचन को देखना नहीं पसंद करती थी। अब यही समय था सिरचन पर गुस्सा उतारने का। तो अब मानू की चाची जो है सिरचन से बोली कि मस्खरी करता है तुम, बड़ी हुई जीभ में तुम्हारे आग लग जाए, ठीक है, आकर यहाँ पर पान भी खाता है और गमकौआ जर्दा भी खाता है, कभी ज़िंदगी में पान नहीं खाए हो चटोरे कहीं के। मानू की चाची जो है वो बोल दी इतना खतरनाक। अब सिरचन जो है उसको बहुत ज़्यादा दुख लग गया और fanishwar nath रेणु को मतलब उनको भी बहुत ज़्यादा दुख लगा कि इतना खतरनाक बोल दी मानू की चाची। अब जो सिरचन है अब वो मुंह एकदम चुप हो गया, काम करना भी छोड़ दिया और कुछ देर बैठे रहा, मुंह में पान घुला घुला रहा था और बैठे रहा। और फिर कुछ देर बैठे बैठे उठ खड़ा हुआ और अपना जो हसूली था, जो भी सामान था, जो कि वो शीतल पाटी और चिक बनाने के लिए लेकर आया था, वो मतलब झोले में बिटोर लिया, इकट्ठा कर लिया और रख लिया और उसके बाद से जा लेकर और चल दिया, बाहर निकल गया और अपने घर चला गया सिरचन। अब जो फणीश्वरनाथरेणु यानी कि लेखक हैं वो सिरचन के घर गए और बोले कि आप सिरचन क्यों चले आए? तो जो सिरचन है वो बोला कि नहीं बबुआ जी, अब आप मुझको मत बोलिए, अब मैं ये काम करूँगा ही नहीं। इस गांव में सबसे ज़्यादा रिस्पेक्ट आप ही के घर से मिलता था और आज वो भी रिस्पेक्ट ख़त्म हो गया। अब आज से मैं ये शीतल पाटी और चिक बनाने का काम छोड़ ही दे रहा हूँ, ठीक है। और वो जो सिरचन जो है जिस चटाई पर वो बैठा था उस वो चटाई जो है उसकी वाइफ की बुनी हुई थी। तो वो बोला कि मैं इस चटाई को छू कर कहता हूँ, मेरी वाइफ मेरी पत्नी की ही बुनी हुई चटाई है, मैं इसको छू कर बोलता हूँ कि आज से मैं ये सारा काम छोड़ रहा हूँ, आज से ये काम मैं कभी भी नहीं करूँगा, ठीक है। अब जो है fanishwar nath renu लेखक, अब वो बेचारे वापस आ गए। वो जान रहे थे कि मैं ये अब सिरचन जो है वो काम करेगा नहीं दोबारा। अब देखिए मानू का तो ना चीक बना ना शीतल पाटी बना। अब मानू जो है मायूस होकर मायूस थी कि चलो शीतल पाटी और चीक नहीं बना, मुझे ससुराल में जाकर बोली सुनना पड़ेगा, सभी लोग मुझको बेइज्जत करेंगे। और एक तरह से fanishwar nath renu को भी सिरचन पर गुस्सा आ रहा था कि चलो जो भी बकझक हुई, बातें हुई, सिरचन को मतलब बेइज्जती किया गया, लेकिन सिरचन को मानू के लिए चीक और शीतल पाटी बना देना चाहिए। ये बात को लेकर फणीश्वरनाथरेणु यानी कि जो कि लेखक है उनको भी गुस्सा आ रहा था। अब विदाई का समय हुआ, लेखक जो है fanishwar nath renu अपनी बहन मानू को लेकर स्टेशन पर चले गए छोड़ने के लिए, ठीक है। और स्टेशन पर चले गए, वहाँ पर रेलगाड़ी आई और रेलगाड़ी पर अपनी बहन मानू को भी सवार कर दिए। और अभी दरवाज़ा बंद ही कर रहे थे तब तक सिरचन दौड़ता और हफ्ता हुआ एक बंडल लेकर आया और बोला कि बबुआ जी रुकिए, लेखक को यानी कि fanishwar nath renu को। तो fanishwar nath renu देखे कि अरे ये तो सिरचन का आवाज़ है। तो जैसे ही उन्होंने दरवाज़ा खोलकर अपना मुंडी निकाल कर बाहर यानी सर निकाल कर बाहर देखा कि कौन है, तो वो देखे कि सच में सिरचन ही है। तो सिरचन लेखक से बोला fanishwar nath renu से कि एक बार मुझे मानू दीदी को देख लेने दो, उनसे बात करना है, ठीक है। तो लेखक जो है वो दरवाज़ा खोल दिए और जो सिरचन है मानू दीदी के पास गया और बोला कि देखो, मतलब जैसे ही गया ना सिरचन मानू दीदी के पास, वो तो रेल में रेलगाड़ी में बैठी हुई थी, अब वो जाने ही वाली थी, तब तक सिरचन पहुंच गया था। और जैसे ही मतलब मानू दीदी के पास गया सिरचन, तो मानू दीदी सिरचन को देखकर बोली, सिरचन दादा आप, ठीक है। अब सिरचन जो है वो एक अपने साथ बंडल लेकर आया था सिरचन, जिसमें वो ले जाकर बंडल जो है मानू दीदी को दिया और बोला कि लो तुम्हारे ससुराल वाले जो भी मांग किए थे शीतल पाटी और चिक्की और जो भी मांग किए थे वो सारा चीज़ मैं इसमें बना कर दे दिया हूँ, ठीक है, और खुश रहो। तो सिरचन जो मानो दीदी है उनको मतलब बहुत ज़्यादा खुशी हुई कि देखो इतना ज़्यादा बेइज्जती की है मेरे घर वाले सिरचन की, लेकिन फिर भी ये मेरे को लाकर वो शीतल पाटी और चिक जो भी मेरे ससुराल की मांग थी ये लाकर मुझे दे रहा है। अब मानू जो है वो मुहर छाप वाली धोती का पैसा निकाल कर देने के लिए सोची कि मैं दे दूँ, सिरचन को कम से कम वो खरीद लेगा। लेकिन सिरचन जो है वो हाथ जोड़ लिया और बोला कि नहीं मानो दीदी रहने दीजिए, ठीक है, और नहीं लिया पैसा। और फिर ये सुनकर ना मानू के आँख में से आंसू आने लगी, वो फूट फूट कर रोने लगी मानू कि देखो इसको इतनी बेइज्जती किया गया, लेकिन फिर भी ये मेरे को लाकर जो भी ससुराल की मांग थी वो सारा सामान लाकर दिया और एक पैसा भी नहीं लिया। और सिरचन वहाँ से चला गया और मानू फूट फूट कर रोने लगी। जब fanishwar nath रेणु यानी कि लेखक जो है उस बंडल को खोले ना, तो उस बंडल में इतना खूबसूरत, इतना अजूबा और इतना नमूना, मतलब शीतल पाटी और चीक इतना खूबसूरत तरीके से बनाया गया था कि ज़िंदगी में पहली बार fanishwar nath रेणु यानी कि लेखक वो ऐसा शीतल पाटी और चीक देखे थे। वो देखकर हैरान रह गए, इतना खूबसूरत जो है सिरचन शीतल पाटी और चीक बनाया था। ठीक है, तो यहीं पर आप लोगों का ये जो कहानी है लास्ट में ख़त्म होता है। लेकिन इस चैप्टर से सीख क्या मिलती है आप लोगों को? इस चैप्टर से सीख यही मिलती है कि आप लोगों के घर में जो भी गेस्ट मेहमान के तौर पर आए या फिर कोई भी मजदूर काम करने के लिए आए, श्रम यानी कि मेहनत करने के लिए आए, तो आपको उसको रिस्पेक्ट देना चाहिए, उसकी बेइज्जती नहीं करनी चाहिए। जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा उसको रिस्पेक्ट कीजिए, ताकि उसको भी रिस्पेक्ट मिलने की वजह से उसको भी मन करे कि हाँ मैं दिल और जान लगा कर काम कर सकूँ। देखिए कोई भी इंसान जो है वो क्या चाहता है कि उसको श्रम के प्रति सम्मान मिले, ठीक है, यानी कि कोई भी इंसान है वो चाहता है कि मैं जहाँ पर भी काम करने जाऊँ वहाँ पर मुझे रिस्पेक्ट मिले, सम्मान मिले। जब सम्मान मिलेगा ना, रिस्पेक्ट मिलेगा, तो वो चाहेगा कि मैं और दिल और मन लगा कर वहाँ पर काम करूँ। तो यही लास्ट में आप लोग को बात समझाने की कोशिश की गई है कि अगर आप लोग के घर में कोई मजदूर आता है काम करने लिए करने के लिए, फिर कोई भी मेहमान आता है, तो उसको आप लोग को रिस्पेक्ट करनी चाहिए, ठीक है। तो ये है आप लोग का पूरा चैप्टर। कोई भी कंफ्यूजन हो इस चैप्टर से रिलेटेड आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझाई समझ में आया तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा और शेयर वगैरह तो आप लोग कर ही दिए होंगे। तो चलिए फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।